नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के समय में हर व्यक्ति गोरा होने की ख्वाहिश रखता है, क्योंकि यहाँ पर व्यक्ति की पहचान उसके रंग से की जाती है। आज हम आपको एक ऐसा ही घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जो आपके चेहरे की सुंदरता को बढ़ा देगा। आजकल के समय में मन की सुंदरता का कोई महत्व नहीं है, महत्व तो बस बाहरी सुंदरता का। गोरेपन को हमारी खूबसूरती का पैमाना माना जाता है। जो जितना गोरा है वो उतना ही खूबसूरत है, जिस कारण हम गोरा दिखने के लिए अधिक से अधिक प्रयास करते हैं। इसके लिए महंगे क्रीम्स, रासायनिक ट्रीटमेंट का सहारा लेते हैं जो हमारी त्वचा को हानि पहुंचाते हैं। कई बार इनके प्रयोग से हमारी त्वचा झुलस भी जाती है। गोरा होना आपके या हमारे हाथ में नहीं होता, बल्कि हमारी त्वचा का रंग प्राकृतिक रूप से गोरा या काला होता है। लेकिन फिर भी हम और आप जैसे कई लोग इस प्राकृतिक then से छेड़छाड़ कर उसे खराब कर बैठते हैं, जिसके बाद हमें लगता है कि हमारा रंग किसी भी तरह से साफ नहीं हो सकता। लेकिन दोस्तों, आपका सोचना बिल्कुल गलत है। आज मैं आपको एक ऐसा प्राकृतिक घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप अपनी त्वचा के रंग को गोरा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं क्या है नुस्खा। इसके लिए दोस्तों, इसमें सबसे खास चीज है वो है दोस्तों टमाटर। आपको यहाँ पर आधा कटा हुआ टमाटर लेना है और टमाटर को आपको कद्दूकस करके इस तरीके से इसका पल्प बना के तैयार कर लेना है। जो आप मेरे पास देख रहे हैं दोस्तों, ये टमाटर का पल्प है। दोस्तों, इस पल्प में आपको सबसे पहले जो चीज मिलानी है वो है दोस्तों चीनी। आपको यहाँ पर इसमें आधा चम्मच के बराबर चीनी ऐड करनी है दोस्तों। दोस्तों, चीनी हम यहाँ पर इसलिए ले रहे हैं क्योंकि चीनी हमारी त्वचा पर स्क्रबिंग का काम करती है। चीनी की मदद से हमारी त्वचा के डेड स्किन सेल्स रिमूव होते हैं। ये हमारी त्वचा के अंदर तक जाकर त्वचा को गोरा बनाती है, साथ ही हमारे बंद छिद्रों को खोलती है। अब इसमें आपको लेना है दोस्तों आधा कटा हुआ नींबू। आपको यहाँ पर आधा कटा हुआ नींबू लेना है और इसमें पूरा जो है ऐड कर देना दोस्तों। दोस्तों, इस नुस्खे में टमाटर का इस्तेमाल इसलिए किया गया है क्योंकि टमाटर में प्राकृतिक तत्व और विटामिन पाए जाते हैं जो एक्ने को कम करने में सहायक होते हैं। टमाटर में नेचुरल एसिड होता है जो कि एक्ने और एक्ने स्टार को एस्टिएंट बनकर साफ करने में मदद करता है। इसमें बहुत सारा विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो स्किन से ऑयल साफ करने में मदद करता है। टमाटर ऑयली स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। साथ ही दोस्तों, अगर बात करें नींबू के रस की, तो नींबू के रस में भरपूर मात्रा में अम्ल और प्राकृतिक शुगर होता है। नींबू के रस में कई फायदेमंद पोषक तत्व होते हैं जो हमारी त्वचा व शरीर को कई लाभ देते हैं। इसको हम बाहरी सुंदरता के साथ साथ और भी कई शारीरिक फायदों के लिए प्रयोग कर सकते हैं। नींबू के प्राकृतिक अम्ल बहुत ही सरल तरीके से मृत कोशिकाओं को निकालते हैं और उम्र के साथ होने वाली झुर्रियों को कम करते हैं, अनचाहे धब्बों को खत्म करते हैं और चेहरे पर होने वाली सभी बीमारियों को खत्म करता है। इसमें मौजूद अम्ल तेल को सोख लेता है तथा छिद्रों को बंद कर देता है। तो दोस्तों, तीनों चीजों को आपको मिक्स कर लेना है।
इस तरीके से दोस्तों तीनों चीजें आपकी मिक्स हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, आपको उंगलियों से इस पेस्ट को लेना है और अपने चेहरे के ऊपर इस तरीके से आपको इसका जो है स्क्रब करना है, बिल्कुल हल्के हाथों से गोल गोल आपको अपने चेहरे पर इसका जो है स्क्रब करना है। दोस्तों कम से कम पाँच मिनट तक अपने चेहरे पर इसी तरीके से हल्के हाथों से स्क्रब करते रहें। पाँच मिनट बाद दोस्तों आप इस पेस्ट को इसी तरीके से अपने चेहरे पर कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए लगा हुआ छोड़ दें। पंद्रह से बीस मिनट बाद आप सादा पानी से अपने चेहरे को धोकर साफ कर लें। दोस्तों इस उपाय को करने से आपके चेहरे के दाग धब्बे खत्म होंगे, साथ ही आपके चेहरे का कालापन भी दूर हो जाएगा। आपका चेहरा पहले से काफी गोरा और चमकदार दिखने लगेगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके फिर लाऊंगा कुछ ऐसा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।